Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बात कर रहे हैं budget के गुण के बारे में और budget के सोपान के बारे में। यानी कि हमारे, हम जब budget बनाए तो हमारे budget में क्या-क्या गुण होने चाहिए, क्या-क्या characteristics होनी चाहिए और किन steps को फॉलो करके हम budget को बनाते हैं, यानी कि हमारे budget को बनाने के लिए क्या steps फॉलो किए जाते हैं, इनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। एज you can see, ये हमारी पार्ट थ्री वीडियो है। अगर आपने अभी तक budget की बाकी दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो पहले उनको चेक कर लें, जिससे कि आपको जो टॉपिक है वो क्लियरली समझ में आएगा। जैसा कि हम जानते हैं कि हम अपने स्टडीज को टॉपिक वाइज लेकर जा रहे हैं, जैसे कि यूपी गवर्नमेंट ने हमारा सिलेबस home science का दे रखा है। हमने न्यूट्रिशन का पार्ट कंप्लीट कर लिया है और मैनेजमेंट में हम अपने पारिवारिक budget के टॉपिक को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं सबसे पहले आदर्श budget के गुण क्या होते हैं, यानी कि आदर्श budget में क्या गुण होने चाहिए या फिर क्या होते हैं इनके बारे में। सबसे बड़ी बात, सबसे सिंपल सी बात कि it should be simple, मतलब ये बिल्कुल साधारण होना चाहिए, इसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं होनी चाहिए कि अगर हमारे पास ये नहीं है तो हम ये कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, लेकिन हमें ये चीज चाहिए ही चाहिए। जो आपकी रियलिस्टिक इनकम है, जो आपके पास इनकम है, उसको देखते हुए आपको कितना खर्च करना है, बस आपको ये साधारण सा अनुमान लगाना है, गणना लगानी है। बस आपको इससे ज्यादा ये नहीं है कि हम बाद में कर लेंगे बट हम इसको ऐड कर लेते हैं तो हमारा budget उससे खराब हो जाता है। सेकंड है हमारा वो रियलिस्टिक होना चाहिए, मतलब वो हवाओं में नहीं होना चाहिए। जैसे कि अभी हमारे पास इनकम नहीं है बट स्टिल हमको क्या चाहिए कि हमको एक न्यू गाड़ी लेनी है, जैसे कि हमको न्यू टू व्हीलर लेना है, तो हम उसके लिए अभी से आ, हम सेविंग्स भी नहीं कर पा रहे हैं और हम अपनी जो डेली नीड्स हैं उनको भी फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। तो इस चीज़ के जो ख्याली पुलाव हैं वो नहीं पकाने चाहिए, बल्कि वास्तविकता पर अपने budget को वो वर्क करवाना चाहिए कि हम अपनी जो बेसिक नीड्स हैं उनको भी ना पूरा करें पर अपनी टू व्हीलर के लिए पैसे को जमा करें। जैसे कि बच्चों की जो बेसिक नीड्स होती हैं, उनकी फूड है, क्लोथिंग है, आपका शेल्टर है और उनके बच्चों की एजुकेशन है, उनके जो ट्यूशन फी है, उनको हम बंद करके, उस चीज़ को बंद करके अगर हम अपने किसी और ऐसी चीज़ के लिए अगर पैसे को कलेक्ट कर रहे हैं तो वो हमारे रियलिस्टिक नहीं होगा हमारा budget. तो हमारे budget को रियलिस्टिक होना भी बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है कि ये फ्लेक्सिबल होना चाहिए। फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़रूरी है budget में कि अगर आपके पास बाई चांस आप अगर इतना पैसा इसमें खर्च नहीं कर पा रहे हैं तो आप कहीं और से थोड़ा सा पैसे को आ, सेव करके वहां पर लगा सकें। यानी कि जैसे कि हम कहें कि ऑल ऑफ सडन अगर आपके पास किसी पार्टी का इनविटेशन आ गया तो आपके budget में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि आप उनको क्या गिफ्ट देंगे वो आप उसको उसमें इंक्लूड कर सकें। आपके अगर घर में आपका टैप खराब हो गया है, आपको प्लम्बर बुलाना है, तो आपके budget में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि वो आप उस प्लम्बर को बुला सको और उसका जो खर्चा है उसको बेयर कर सको। तो इस तरीके से आपके budget में फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए।
फिर है suited to the family need, मतलब पारिवारिक आवश्यकता की पूर्ति करे। जो हमारा budget है वो बेसिकली बन ही हमारे फैमिली के लिए रहा है, हमारी फैमिली की नीड्स के लिए, उनके गोल्स को अचीव करने के लिए, उनको हैप्पी रखने के लिए। तो हमारी फैमिली की जो बेसिक नीड्स हैं एटलीस्ट उनको फुलफिल करने वाला हो। ऐसा ना हो कि हम हम जब हम budget बनाएँ तो परिवार के प्रत्येक सदस्य को ध्यान में रखकर budget बनाएँ कि अगर हमारा बच्चा बड़ा हो रहा है, अगर उसको साइकिल की नीड है तो हमको उसको भी अरेंज करके देना है। अगर हमारे बच्चे को अगर हमारे बच्चे को किसी स्पोर्ट्स में बहुत शौक है तो उसकी शौक को, उसकी स्किल्स को आगे बढ़ाने के लिए उसको वो चीज़ हम प्रोवाइड कर सकें। हमारा budget इस तरीके का हो कि हम परिवार के प्रत्येक व्यक्ति की आवश्यकता को पूरा कर सकें। फिर उसके बाद है मेन ये हमारे थे अभी तक के हमारे के क्या गुण होने चाहिए, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मुझे ध्यान में आया इसीलिए मैंने यहाँ लिखा है कि लिखित budget सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि किस प्रकार का budget सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है, लिखित budget सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। बेस्ट budget कौन सा होता है, बचत का budget बेस्ट होता है। ये चीजें हमें याद रखनी है। ये बहुत छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं जो कि डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट हम आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर जो है कि budget बनाने के चरण, यानी कि क्या steps हो सकते हैं, क्या सोपान हो सकते हैं budget को बनाने के, कि उनको फॉलो किया जाता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो हम सबसे पहले देखते हैं पॉइंट वन, सामग्री एवं सेवाओं की सूची बनाना, यानी कि जो भी हमें सर्विसेज चाहिए, सर्विसेज लाइक आप होम पानी लेते हैं तो आप वो वाटर टैक्स भरेंगे, अगर आप लाइट ले बिजली का बिल जमा करेंगे, तो इस तरीके की सेवाओं की और सामग्रियाँ, यानी कि जो आपके किचन में जो आपकी ग्रोसरी यूज हो रही है उन सारी चीजों की आप एक लिस्ट बनाएँगे कि आपके लिए क्या-क्या चीजें चाहिए होती हैं, उनकी मात्रा कि आपको अगर अरहर की दाल लेनी है तो वो 500 ग्राम्स लेनी है या फिर 1 केजी लेनी है, अगर आपको आटा लेना है तो वो किस ब्रांड का लेना है, तो ये सारी चीजों की आप एक लिस्ट बनाएँगे कंपैरिजन कंपैरेटिवली जिसमें आपको ज्यादा फायदा हो रहा हो और लोअर budget में आ जाए, इन चीजों की आप लिस्ट बना लेंगे। ऐच्छिक वस्तुओं की अनुमानित खर्च राशि का अनुमान लगाएँगे। अब आपने एक लिस्ट बना ली, अब उस लिस्ट में नेक्स्ट कॉलम आप स्केल से लाइन खींचिए, उसमें लिखिए कि इनकी अप्रोक्स कितना खर्चा आएगा, कितने का ये सामान आएगा, क्योंकि हमने प्रीवियस मंथ में खरीदा होगा तो हमारे पास एक तरीके से बिल होते हैं उसके, या फिर हमारे पास वो पैकेट होता है उस पर रेट लिखी होती है, तो हम उससे अनुमानित खर्च की राशि का अनुमान लगा सकते हैं। फिर उसके बाद है सभी आय स्रोतों का अनुमान लगाना। अब हमें ये देखना है कि हमारी इनकम कितनी है, यानी कि हम कितना एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर कर सकते हैं, कितना खर्चा कर सकते हैं, हम इसका पता लगाएँगे। उसके बाद है आपातकालीन पूंजी व लक्ष्य आधारित बचत के बचत के लिए धन बचाना। जब हम आय का स्रोत देख लेंगे तो अगर हमारा budget हमें लगता है कि हाँ हमने जो चीजें चाहिए हमारे budget में आ जाएँगी, तो वेल एंड गुड है। अदरवाइज हम जो चीज़ें हमें लगता है हमें इसमें से हटा देनी चाहिए, जैसे कि हम कॉर्न कॉर्नफ्लेक्स है वो हटा दें, अगर हम बॉर्नवीटा हटा दें, ये हमारी बेसिक नीड्स से थोड़ा सा ऊपर हो जाती हैं। उसकी जगह पर हम रिप्लेस करके बच्चे को नाश्ते में दलिया दे सक दे सकते हैं और हम इस तरीके से चीज़ों को अपने को मैनेज कर सकते हैं अगर हमारे budget में वो सारी चीज़ें नहीं आ रही हैं तो। और फिर उसके बाद है कि हम आपातकालीन पूंजी, जैसे कि बाई चांस एक्सीडेंट हो जाता है, बीमार हो जाते हैं, या फिर आपके यहाँ किसी की मैरिज आ गई है, आपको गिफ्ट देने हैं, या फिर आपको ऑल ऑफ सडन कहीं जाना है, तो आपको उस आपातकालीन स्थिति के लिए आपको सेविंग करनी है और अपनी लक्ष्य आधारित बचत भी करनी है। जैसे कि आपको इन फ्यूचर कोई व्हीकल लेना है, या फिर आपको मकान बनवाना है, या फिर आपको अपने बच्चे की शादी करनी है, तो उस हिसाब से आप उसके लिए भी बचत करते हैं। तो इस तरीके से आप अपना अनुमान लगाएँगे, अपना खर्च देखेंगे, उसके बाद अपनी बचत को भी देखेंगे कि हमें कितनी बचत करनी है। फिर है अपेक्षित व अनपेक्षित खर्चों का संतुलन बनाना बहुत जरूरी है। मतलब कौन सी चीजें ज्यादा जरूरी हैं, कौन सी कम जरूरी हैं, इनका हम इन इस इन खर्चों का संतुलन बनाएँगे। बचत भी कर ली हमने, हमने लिस्ट भी बना ली, हमने अनुमान भी लगा लिया, उसके बाद हमें ये देखना है कि कहीं ये अनवांटेड खर्चा तो नहीं है, इसको हटाकर भी हमारा काम चल सकता है, तो वेल एंड गुड है। फिर उसके बाद है योजना की को जांचना कि यह वास्तविक अर्थपरक है या नहीं। मतलब ये चेक, अब हमने सब कुछ कर लिया, हमने अपनी लिस्ट बना ली, अपना आ, वो देख लिया कि हम इतना खर्चा कर सकते हैं या नहीं, हमने बचत भी कर ली, हमने ये भी चेक कर लिया इसमें कोई अननेसेसरी चीज तो ऐड नहीं हुई है। तो अब उसको ये चेक करना कि कहीं ये ये ऑल ये मतलब रियल वर्ल्ड में ये अप्लाई हो सकता है या नहीं, कहीं कोई भी चीज़ यूजलेस तो नहीं है, ये चेक करना। और जैसे ही हम ये चेक कर लेते हैं हमारा budget अप्लाई हो जाता है, यानी कि हम सामान खरीद लेते हैं, हमारी हम सारी ही चीज़ों को अपनी इनकम्स को देखकर अपना एक्सपेंडिचर करते हैं और हमारी सेविंग्स होती हैं। तो budget बेसिकली इन तीन पिलर्स पर वर्क करता है। तो इस तरीके से हमने देख लिया कि क्या क्या steps होते हैं हमारे budget के। जब budget संतुलित budget होता है तो फैमिली जो है वो सेटिस्फैक्ट्री लेवल पर तो नहीं, पर हाँ उसकी आवश्यक आवश्यकताएं पूर्ति होती रहती है। लेकिन जब बचत बचत budget बचत का होता है, यानी कि सेविंग्स होती हैं, तब फैमिली हैप्पी फैमिली होती है और हमारी जो फ्यूचर के गोल्स हैं हम उनको अचीव कर पाते हैं। अगर आपको ये टॉपिक समझ आया हो, अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक कर लें, शेयर करें वीडियो को और कमेंट करें। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में ही बेल आइकन को प्रेस करें और जिसमें ऑल नोटिफिकेशंस पर क्लिक करें, जिससे आपको सारे ही नोटिफिकेशंस जो कि वीडियो अपलोड होती है वैसे ही आपको मिलेंगे। Thank you for watching my video and have a good day. Stay healthy, stay safe. Bye bye.